नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूँ अपने सभी प्रिय दर्शकों का अपने चैनल Astro Invite पर। आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएँ, Facebook और Instagram पर भी हमें फॉलो करें। आइए शुभारंभ करते हैं इस वीडियो का। कर्म, पद, अधिकार को देने वाले ग्रह हैं शनिदेव। जनवरी 2023 में अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में चले जाएँगे शनिदेव। कुंभ राशि के शनि आपके जीवन पर क्या प्रभाव डालेंगे साल 2023 में, हम जानेंगे इस वीडियो में। शनि पूरे वर्ष यानी कि पूरे 2023 में हर राशि को प्रभावित करेंगे और साल 2023 में शनि की वजह से हर राशि में कुछ ना कुछ बदलाव देखने को मिलेंगे, कुछ अच्छे बुरे बदलाव। हम इस वीडियो में जानेंगे कि वो बदलाव क्या होंगे, शनि के साथ अन्य ग्रहों का तालमेल कैसा रहेगा, ये भी हम जानेंगे इस वीडियो में। शनि जब कुंभ में राशि में होंगे तो उन्हें कैसे प्रसन्न किया जाए, क्या उपाय किए जाएं, ये भी जानेंगे हम इस वीडियो में, ताकि आपको शुभ परिणाम मिल सकें। 2023 17 जनवरी को कुंभ राशि में चले जाएँगे शनिदेव। साल 2023, 2024 और 2025 की मार्च महीने तक शनिदेव यहीं पर गोचर करेंगे। इन दो साल दो महीनों में आपकी राशि पर क्या असर होगा शनिदेव का, ये सब कुछ जानेंगे हम इस वीडियो में। शनि कर्म और आय के देवता हैं। कर्म यानी कि आपकी नौकरी और व्यापार, और उससे मिलता क्या है, धन यानी कि आय। काल पुरुष की कुंडली देखिए, ये आपके समक्ष है, आपके सामने स्क्रीन पर है। तो शनिदेव दशम और ग्यारहवें भाव के स्वामी होते हैं, यानी दसवां घर है, घर है कर्म का, ग्यारहवां घर है आमदनी का। तो शनिदेव प्रत्येक व्यक्ति के लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं। अब हम हर पहलू को विस्तार पूर्वक समझते हैं। 17 जनवरी 2023 को शनि कुंभ राशि में चले जाएँगे, 29 मार्च 2025 तक वहीं रहेंगे। शनि की दृष्टि गुरुदेव और राहु पर होगी, क्योंकि गुरुदेव और राहु भी साल 2023 में मेष राशि में प्रवेश करेंगे, तो गुरु चांडाल योग भी बन जाएगा। बाकी सभी ग्रह केतु को छोड़कर शनिदेव के प्रभाव में आएँगे वक्त वक्त पर, क्योंकि वक्त वक्त पर गोचर होता रहेगा। शनिदेव सेवा का ग्रह है, शनिदेव कर्म का ग्रह है, और राहु जो है माया का ग्रह है, और गुरु जो है ज्ञान का ग्रह है। शनिदेव माया व गुरु को प्रभावित करेंगे साल 2023 में, क्योंकि अगले वर्ष साल 2023 में गुरु और राहु मेष राशि में चले जाएँगे। शनि की दृष्टि यानी कि तीसरी दृष्टि गुरु और राहु पर होगी, तो इसका प्रभाव भी आप ही को झेलना होगा। कुछ राशि वालों को साढ़े साती शुरू होगी, कुछ की खत्म होगी, ऐसा ही ढैया में भी होगा।
जिन लोगों को शनि की ढैया, साढ़े साती, महादशा चल रही है, उन लोगों को इस परिवर्तन का अधिक प्रभाव पड़ेगा, अच्छा हो या बुरा हो। जिन भी लोगों को गुरु की या राहु की दशा महादशा चल रही है, उन पर भी प्रभाव पड़ेगा। इस राशि में तीन नक्षत्र आते हैं, घनिष्ठा, शतभिषा और पूर्वा भाद्रपद। जिनका भी यह नक्षत्र है उनको भी प्रभाव पड़ेगा। शनि के नक्षत्रों में से कोई भी अगर आपका संबंध बनता है तो आपको प्रभाव देखने को मिलेंगे। शनि के नक्षत्र कौन-कौन से हैं? पुष्य, उत्तरा भाद्रपद और अनुराधा। कुल मिलाकर बहुत सारे लोग यानी सभी राशि वाले लोग प्रभावित होंगे। शनि कर्म के ग्रह हैं, नौकरी चाकरी के ग्रह हैं, तो अधिकतर लोग इस दुनिया में नौकरी ही करते हैं, तो इसलिए अधिकतर लोग प्रभावित होंगे। अगर आप विवाहित हैं तो आपको अपने जीवन साथी का भी राशिफल देखना होगा, क्योंकि उसका भी प्रभाव एक दूसरे पर पड़ेगा। ऐसा करने से आपको और अच्छी क्लैरिटी आएगी कि आपके साथ भविष्य में क्या होने वाला है। व्यापारी हैं और व्यापार पार्टनरशिप में करते हैं तो अपने पार्टनर की कुंडली को भी ध्यान में रखिए, क्योंकि एक दूसरे के साथ काम करते हैं तो एक दूसरे की कुंडली एक दूसरे को प्रभावित करती है। कुंभ राशि जो है और जो कुंभ राशि का जो शनि है, कुंभ राशि में जब शनि जाते हैं तो क्या करते हैं? शनि कर्म को देते हैं, यानी कर्म भाव को बढ़ा देते हैं। भाग्य का भी ग्रह शनि है, तो कर्म ही भाग्य को बनाता है। तो जो भाग्य उसी का बनता है जो कर्म करता है। भाग्य और कर्म में जितना आप मेलजोल रखेंगे उतना ही आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, तभी आपकी आमदनी और आपके अधिकार बढ़ेंगे। देखिए, कर्म करेंगे तभी भाग्योदय होगा, है ना। आप भाग्य भरोसे बैठेंगे और कर्म नहीं करेंगे तो जीरो हो जाएगा। शनि जहां पर बैठते हैं वहां पर बढ़िया रिजल्ट देते हैं, जहां पर देखते हैं वहां पर परेशानी देते हैं। आप सभी ने सुना है कि शनिदेव की दृष्टि घातक होती है। शनि की दृष्टि खतरनाक है। शनि जिस भाव को देखते हैं वहां पर डर होता है, चिंता होती है, झिझक होता है, विलंब होता है, कम आत्मविश्वास होता है, देरी होती है। शनि की तीसरी सातवीं दृष्टि होती है। कुंभ में जीरो से पंद्रह डिग्री तक शनि मूल त्रिकोण राशि में माने जाते हैं। शनिदेव कुंभ राशि में षष्ठ नामक पंच महापुरुष योग का भी निर्माण करते हैं। ग्रह अपनी मूल त्रिकोण राशि में या स्वयं की राशि में या उच्च की राशि में हो तो धन दौलत देता है, यानी कि तरक्की कराता है। वाहन देगा, धन दौलत देगा, प्रसिद्धि देगा। और जब शनि मजबूत स्थिति में होंगे तो आपके पास दौलत, वाहन, घर, ये सब चीज़ें आएंगी। और शनि दंडाधिकारी भी हैं, तो शनि जो है अगर आप बुरे कर्म करेंगे तो आपको दंड भी मिलेगा। शनि चोर भी बनाता है और शनि जज भी बनाता है। तो शनि जो है वो चोरी भी करवाता है और शनि जज भी बनाता है, तो शनि के दोनों ही काम हैं। शनि कुंभ राशि में जाएंगे तो आपको धर्म से जोड़ेंगे। शनि अब आपकी इच्छा पूर्ति करेंगे। यहाँ पर राहु शनि जैसा ही परिणाम देते हैं। शनि जब भी कुंभ राशि में जाएंगे तो वायु संबंधी काम बनने लगेंगे। ऐसे में आप देखेंगे जो हवाई जहाज है, जो हमारा आ, सरकारी हवाई तंत्र है, प्राइवेट हवाई तंत्र है, चाहे वो एयरफोर्स हो, चाहे वो सिविलियंस के लिए हो, तो वहाँ पर कुछ बदलाव, कुछ नया, अंतरिक्ष में कुछ नया होगा। अंतरिक्ष में कुछ ऐसी चीज़ें जुड़ जाएंगी जिससे आप आप समझ लें कि एक नई टेक्नोलॉजी हवा में, अंतरिक्ष यानी हवा में, आकाश में चीज़ें से अब आप जुड़ने वाले हैं। कुछ ना कुछ वैज्ञानिक कर रहे होंगे ऐसा जो 2023, 24, 25 में जनता के सामने आ जाएगा, यानी कि उनकी खोज जो है पूरी हो जाएगी और आप कहेंगे ये देखिए नया आविष्कार हो गया हवा के थ्रू या आकाश में या नक्षत्रों में या ब्रह्मांड में किसी ग्रह पर। तो धरती से भी जुड़ेंगे, यानी धरती की गहराइयों के से भी कुछ निकलेगा और आकाश की ऊंचाइयों में भी शनिदेव कुछ ना कुछ बदलाव करेंगे। तो नई नई खोजें, नई नई चीज़ें आपके सामने आएगी, धार्मिक प्रवृत्ति बढ़ेगी, धार्मिक यात्राएं होंगी, अपनी सेहत को लेकर आपको सावधान रहना होगा। और जिन्हें नसों की समस्या है, जिन्हें ब्लड प्रेशर, हृदय की समस्या है, उनको भी प्रॉब्लम होगी, जॉइंट्स पेन्स वालों को प्रॉब्लम हो सकती है। शनि के उपाय क्या हैं? शनि के उपाय देखिए, एक दो उपाय मैं यहाँ पे बता देता हूँ, कुछ उपाय वीडियो के अंत में बताऊंगा। तो शनि को अच्छा रखने के लिए आप सबसे अच्छा उपाय है योग करें। योग, योग क्या होता है? यानी कि योगा। योगा, अब योग आप किसी अच्छे टीचर के सानिध्य में करें तो बढ़िया रहेगा। प्राणायाम करें। प्राणायाम क्या करना होता है? प्राणायाम में पूरक, रेचक और कुंभक, यानी कि जब हम प्राणायाम करते हैं तो देखिए प्राणायाम कैसे किया जाता है कि पहले तो सांस को खींचा जाता है, सांस अंदर चली गई, अब उसको कम से कम जितनी आपकी क्षमता है उसके हिसाब से रोकिए। जैसे मान लीजिए मैं आपको एक करके दिखाता हूँ इस तरीके से, तो आपने ऐसे किया, ठीक है। तो सबसे पहले तो मुद्रा बनाइए, ठीक है। तो मुद्रा बनाने के बाद ऐसे आपने नाक बंद करी, ठीक है, और उसके बाद ईजिली सांस ली। अब सांस अंदर चली गई तो कुछ सेकंड इसको होल्ड करिए, ठीक है। फिर उसके बाद दूसरी तरफ से निकाल, राइट से लिया तो लेफ्ट से, लेफ्ट से लिया तो राइट से सांस को निकाल दीजिए। कुंभक का मतलब होता है रोकना, रेचक और पूरक यानी सांस लेना और सांस छोड़ना। तो जब आप अपनी सांसों को कुछ देर रोकेंगे तो उससे आपका शरीर स्वस्थ होगा और शनिदेव भी मजबूत होंगे। और कृष्ण भक्ति से भी शनिदेव मजबूत होते हैं और हनुमान जी की भक्ति से, शिव जी की भक्ति से भी शनिदेव आपको अशुभ परिणाम नहीं देते हैं। ये तो एक उपाय हो गए। इसके अलावा कुछ और राशि के हिसाब से उपाय होंगे, जब आपकी राशि की बात करेंगे तो उनको भी बताएंगे। तो वीडियो के अंत में कुछ और भी उपाय होंगे, तो पूरा वीडियो ध्यान से समझिए। तो अब बात करते हैं आपकी राशि की, और अगर आपको ये बातें अच्छी लगी हो, समझ में आई हो, तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबा दें, Facebook और Instagram पे फॉलो करें और, और लोगों को भी चैनल से जुड़ने को कहें, क्योंकि हमें आपके सहयोग की आवश्यकता है। अब बात करते हैं आपकी राशि की। अब हम बात करेंगे तुला राशि की। तो ये गोचर कुंडली आपके समक्ष है। शनि पांचवें घर में होंगे और यह घर बुद्धि का है, मान सम्मान का है, मानसिक शक्ति का है, दिमागी शक्ति का है, सीखने की क्षमता का है, रोमांस का है, जुए का है, सट्टे का है, प्रेम का है, दोस्ती यारी का है। तो गोचर में जब भी शनि पांचवें घर से गोचर करते हैं तो मिले जुले परिणाम देते हैं। गोचर में जब भी शनि का संबंध शुक्र यानी आपकी राशि के स्वामी से होगा, क्योंकि आपकी राशि के स्वामी कौन है? शुक्र। तुला राशि की बात कर रहे हैं और भाग्य के स्वामी बुध हैं, तो, तो आपको बढ़िया परिणाम प्राप्त होंगे। इस लाइन को थोड़ा सा और अच्छे से समझ लीजिए। जब जब गोचर में शनि जो का ये परिवर्तन होगा तो उसके बाद जो जो गोचर आएगा उसमें शुक्र और आपके भाग्य के स्वामी बुध से शनि का कोई भी संबंध बनेगा, चाहे वो दृष्टि संबंध हो या किसी भी प्रकार का संबंध बनेगा, तो आपको अच्छे परिणाम देंगे। ये हर महीने दर महीने आपको पता चलेगा। तो जिस महीने में बुध और शुक्र से शनि जुड़ेंगे, आपका काम बढ़िया चलेगा, भाग्य दौड़ने लगेगा, आमदनी बढ़ेगी। शनि की सप्तम दृष्टि ग्यारहवें भाव पर होगी तो मेहनत का पूरा फल पाएंगे, मेहनत बेकार नहीं जाएगी, आमदनी बढ़ेगी। दसवीं दृष्टि से द्वितीय भाव को देखेंगे तो कमाई भी होगी और, अ, क्या कहते हैं, आपकी बात बनती चली जाएगी, आपके खर्चे भी बढ़ेंगे और आप, अ, ऐसे इन्वेस्टमेंट करेंगे जो लॉन्ग टर्म के लिए होंगे, जो आपको फ़ायदा देंगे, आपको भविष्य में फ़ायदा देंगे और अपने पैसे को इन्वेस्ट कर दीजिएगा, वरना पैसा कहीं ना कहीं खर्च हो जाएगा। शनि की ती, तीसरी दृष्टि सप्तम पर होगी तो जहाँ पर राहु और गुरु होंगे तो व्यापार बढ़ेगा, विदेश से व्यापार जुड़ेगा, लापरवाही से बचिएगा और चालाकी से आपको काम करना पड़ेगा, सिधाई से काम नहीं चलेगा। सूर्य और शनि का संबंध गोचर में जब जब बनेगा तब तब हानि होगी, इस बात का ध्यान रखिएगा। मन में चिंताएं दूर होंगी, संतान पक्ष को लेकर लापरवाही बिल्कुल भी मत करिएगा, संतान से जुड़ी हुई हर चीज पर नजर बना के रखिएगा। शनिदेव विवाह में विलंब करा सकते हैं और या थोड़ी देरी करा सकते हैं। बुरी आदतें अगर आपको पड़ गई इस समय में, किसी भी तरीके की बुरी आदत पड़ गई तो फिर समझ लीजिए जीवन बिगड़ जाएगा। बुरी आदतें पड़ तो जाएंगी लेकिन छूटने में बहुत पापड़ बेलने पड़ेंगे। मेहनत मेहनती होंगे, भोले होंगे, अकलमंद होंगे, धार्मिक विचारों वाले होंगे, मेहनत से तरक्की पाएंगे। ईमानदारी को छोड़िएगा मत, अपने पास केसर रखिएगा। हमने कहा था ना उपाय की बात करते हैं, तो उपायों में क्या है, अपने पास केसर रखिएगा, झूठ नहीं बोलना है, संतान के जन्म पर मीठा नहीं नमकीन बांटिएगा और गर्भवती महिलाएं थोड़ी सी सावधानी रखें। मांसाहार शराब से दूर रहना है, जुए में बड़ी हानि हो सकती है, शेयर मार्केट में लापरवाही बड़ा नुकसान करवा सकती है। किसी धर्म कर्म वाले स्थान में आपको जाना चाहिए, यात्राएं करनी चाहिए। और एक उपाय मैं आपको और भी बता देता हूँ, किसी धर्म स्थान पर जाएं, दस बादाम छिलके वाले ले जाकर चढ़ा दें, उसमें से पांच बादाम वापस ले आएं और एक सफ़ेद रंग के रुमाल में पोटली बनाकर अपने घर में सुरक्षित रख लें। ऐसा करने पर भी आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे। तो कुल मिलाकर आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि आपके तुला राशि वालों को शनि 2023, 2024, 2025 में क्या परिणाम देने वाले हैं। तो कहीं ना कहीं अच्छा रहेगा, आपके संबंध स्थापित होंगे। तो आपको जब जब आपकी राशि से संबंध बनाएंगे, यानी शुक्र से और आपके भाग्य के स्वामी से संबंध बनाएंगे, तब तक बहुत बेहतरी आपके जीवन में होगी, चिंताएं भी दूर होंगी। और जब सूर्य शनि का संबंध बनेगा या चंद्रमा से इसका संबंध बनेगा शनि का, तो थोड़ी सी मानसिक चिंताएं बढ़ सकती है। तो जैसे जैसे आप वीडियो देखते जाएंगे, गोचर हम डालते रहते हैं, आपको पता चलता जाएगा कि कब क्या होने वाला है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी बातें समझ में आ गई होंगी और आप इस तरीके से जो शुरू से लेकर अंत तक आपने बहुत धैर्यपूर्वक जो वीडियो को देखा, समझा, इससे आपको पूरे शनि के गोचर की जानकारी मिल गई होगी। आने वाले जो दो सवा दो साल हैं वो कैसे बीतने वाले हैं। तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, आपने वीडियो देखा। आपका समय मंगलमय हो, ईश्वर से हम प्रार्थना करते हैं। नमस्कार।